दोस्तों, कोरोना एक ऐसी महामारी के रूप में उभरा जिसे न कभी देखा गया था, ना ही जिसके बारे में कभी सुना गया था। जिसके बारे में कभी न देखा गया हो, न सुना गया हो, फिर उसका इलाज कहाँ से होता। विश्व स्वास्थ्य संगठन सहित देश विदेश के तमाम वैज्ञानिक और डॉक्टर अब तक इसकी जटिलता समझने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। जब तक ये इसकी विवेचना करते कि यह क्या है, इसने सैकड़ों जिंदगी, सैकड़ों क्या लाखों जिंदगियां ली लिया। चीन और इटली की बात तो हम रोज़ सुनते आ रहे हैं। अब हमारे देश भारत में भी इसने अपने पैने दांत फैला दिए हैं, जिसका प्रभाव यह हो रहा है कि हमारे यहाँ भी इसकी संख्या लाख से ऊपर चली। वैसे भी हमारी आदत है, हम अपने देश का कहा कहाँ मानते हैं। जिस दिन प्रधानमंत्री ने आकर के सबको lockdown की बात बताई थी, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत विद्वान, गुणीजन, वैज्ञानिक, सो कॉल्ड वैज्ञानिक और राजनेताओं ने इसका विरोध किया था, कई आक्षेप लगाए थे। पर जब इस महामारी ने अपना पंजा फैलाना शुरू किया तो हमें यही लगता था कि अरे यह तो हमारे गली मोहल्ले तक नहीं आएगा। आज दशा ऐसी आ गई है कि ये हमारे गली मोहल्ले क्या, हमारे पड़ोस में भी दस्तक देने लगा है। हालांकि कोरोना काल में जितने दिन तक lockdown रहा, उतने दिन तक लोगों ने तरह-तरह के उपाय करके अपने कौशल बढ़ाए, अर्थात अपने आप को स्किलफुल बनाया। पढ़ाई लिखाई ऑनलाइन आ गई, व्यापार ऑनलाइन होने लगा। हालांकि कई व्यापार बंद हुए, लेकिन सृजन और साहित्य बहुत फला फूला। इसमें लोगों ने ऑनलाइन कवि सम्मेलन का भी आयोजन किया। देखिए, एक झलक दिखाता हूँ मैं।
आया है कोरोना हमारे जीवन में, हमें हमसे मिलवाने, अहंकार को तोड़ हमारे सामर्थ्य को दर्शाने।
कोरोना ने लोगों से लिया बहुत कुछ तो कोरोना ने लोगों को दिया बहुत कुछ। लोगों को जीवन का महत्व समझाया, शौक और ज़रूरत के फ़र्क को दर्शाया, अमीर और गरीब के फ़र्क को मिटाया, भगवान कहे जाने वाले डॉक्टर को सच में भगवान बनाया।
यह बात तो सच है कि कोरोना ने डॉक्टर के दर्जे को लोगों के सामने खुलकर स्पष्ट किया। पर मित्रों, सबसे बड़ी बात यह है कि कोरोना काल चलता रहा, लोग मरते रहे और हम अभी तक नहीं चेते। हर नेता, हर अभिनेता, क्रिकेटर, जो जिसे भी हम अपना आइकन समझते हैं, जिसे भी हम फ़ैन जिसके हैं, वह आकर के अपील करता रहा, लेकिन देखिए हम मास्क का प्रयोग करने से बचते रहे।
मास्क की स्थिति हेलमेट के जैसे हो गई है। जैसे पुलिस को देखकर लोग हेलमेट लगाते थे, वैसे ही अब लगता है जैसे पुलिस को देखकर ही मास्क लगा रहे हैं। कोई इसको सिर पे ओढ़े जा रहा है तो कोई इसको ठुड्डी के नीचे, कोई तो गले में लगा रहा है और कोई जेब में लिए घूमता है। लोग यह भूल गए हैं कि यह मास्क हमारे खुद की सुरक्षा के लिए है, दूसरों के लिए नहीं है। और फिर हम पड़ोसियों को, मोहल्ले वालों को देखकर हंसते रहे कि चलो उसे हुआ हमें नहीं होगा, और इसी गफलत में हम जीना शुरू कर दिए, जिसका सबब यह है कि आज कोरोना भारत में हर गली मोहल्ले स्लम हर जगह पहुंच गई है। चलिए अमीरों की बात तो हम मान लेते हैं कि अमीर को जैसे ही कोरोना का कहर होता है, अमीर के घर पूरा अस्पताल टूट पड़ता है, मीडिया भी उसके खाने सोने और छींकने के मंजर दिखाने लगते हैं। पर अब आप आम व्यक्ति के बारे में सोचिए, लाखों रुपए का बिल क्या हर व्यक्ति दे पाएगा, अस्पताल के बिल चुका पाएगा, या फिर अपने को बचाने के लिए अपने और अपनों को भी कष्ट में डाल पाएगा? मुझे तो नहीं लगता कि कोई भी ऐसा कर पाएगा। लेकिन आज जिस उच्छृंखलता से हम सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ा रहे हैं, मास्क नहीं लगा रहे हैं और फैशन के नाम पे खुद को कोरोना के मुंह में झोंकते चले जा रहे हैं, यह कहीं ना कहीं हमें ऐसे चौराहे पर खड़ा करेगा जहां से फिर हमें सोचने का समय नहीं मिलेगा। हालांकि शुरू से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहता आ रहा है कि यह अभी भी कम्युनिटी स्प्रेड की स्थिति में नहीं पहुंचता है। कम्युनिटी स्प्रेड का मतलब होता है कि यह समाज में एक दूसरे से फैलने की स्थिति में नहीं पहुंचा है, पर हो सकता है आने वाले दिनों में यह भी स्थिति आए और यह जिस दिन स्थिति आ गई उस दिन बहुत भयानक स्थिति होगी। मित्रों, अब भी समय है, चेत जाइए और अपने मास्क से खुद को ढकिए, खुद को बचाइए और वो सारे उपाय करिए जिससे बिना पैसे के आप इस बीमारी से बच सकते हैं। और यही अपील संभवतया हर समझदार व्यक्ति करेगा। अब देखना यह है कि यह आप अपील कितना मानते हैं।